हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो क्या लेके आई हूँ आप लोगों के लिए आज इस वीडियो में, हमारी जो ये सीरीज़ है 6000 MCQs की सीरीज़, इसको कंटिन्यू करते हैं। इसमें 20 पार्ट्स हम लोगों ने डिस्कस कर लिए है ना, तो इसमें हम 50 क्वेश्चंस लेके आते हैं। मिक्स क्वेश्चंस है, जो हमारा सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग जो है ये मिक्स क्वेश्चंस मैं 50 क्वेश्चंस लेके आती हूँ, जिन्हें हम जो है इसमें एक्सप्लेनेशन के साथ डिस्कस करेंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज़ रहने वाली है आप लोगों के लिए, है ना। तो रेलवे के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, बाकी और भी government pharmacist exam है सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है सीरीज़। ओके, तो देखिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हो, आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोज़ होते हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोग को मिल सके, है ना। और बच्चों आपको जो है वीडियोस के साथ पीडीएफ मटेरियल भी चाहिए तो आप जो मेरे क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हो मेरी वेबसाइट PHARMA MCQ dot in पर। ओके, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक व्हाट्सअप नंबर मिलता है, वहाँ से भी आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हो, कोई क्वेरी होती है तो। तो देखो क्वेश्चन देखो हमारा क्या है, which of the following statement is incorrect. बच्चों कौन सा स्टेटमेंट गलत है, कौन सा इनकरेक्ट है। देखो gram positive bacteria are stained deep violet and gram negative bacteria are stained red. तो बच्चों देखो ग्राम स्टेनिंग के ऊपर क्वेश्चन है, तो आपको पहले ग्राम स्टेनिंग का थोड़ा सा प्रोसीजर पता होना चाहिए। सबसे पहले इसमें प्राइमरी स्टेन बच्चों कौन सा यूज होता है, क्रिस्टल वॉयलेट यूज होता है। कौन सा यूज करते हो, क्रिस्टल वॉयलेट यूज होता है। उसके बाद iodine as a mordant use होता है, है ना। और उसके बाद जो है इसको अल्कोहल से वॉश किया जाता है। फिर काउंटर स्टेन जो है सेफ्रानिन अप्लाई किया जाता है। तो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया जो होते हैं उनमें जो है उनकी सेल वॉल जो होती है पेप्टिडोग्लाइकन की, थिक वॉल होती है पेप्टिडोग्लाइकन की, तो वो ना वॉश नहीं होते, मतलब कि वो अपना ये जो प्राइमरी स्टेन को रिटेन करे रहेंगे। लेकिन जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होते हैं बच्चों, वो काउंटर स्टेन को काउंटर स्टेन को रिटेन कर लेंगे और रेड कलर के शो होंगे, बल्कि जो आपके ग्राम पॉजिटिव है वो वॉयलेट कलर के शो होंगे। ये आपका ग्राम स्टेनिंग का रहता है। तो इसके ऊपर ही क्वेश्चन बेस्ड है, बिल्कुल ईजी क्वेश्चन, आपको थोड़ा बड़ा लग रहा है बट अभी आप इसको पढ़ोगे तो बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है। देखिए gram positive bacteria stain deep violet and gram negative bacteria stain red. तो ग्राम स्टेनिंग में यही पढ़ते हो भाई, ग्राम पॉजिटिव होता है वो तो आपका जो प्राइमरी स्टेन को ही रिटेन करके रहेंगे और वो वॉयलेट कलर के दिखाई देंगे, और जबकि ग्राम नेगेटिव है ना वो अल्कोहल से वॉश होने के बाद जो काउंटर स्टेन जो होता है सैफ्रानिन उसको रिटेन करके रेड कलर के दिखाई देंगे। सही है ना, बिल्कुल सही है। फिर कह रहे हैं gram positive bacteria stain red, gram positive कह रहे हैं red and gram negative bacteria stain deep violet. तो, तो उल्टा लिख दिया इन्होंने, है ना भाई। ग्राम पॉजिटिव तो बच्चों रेड नहीं होते, वो तो ग्राम नेगेटिव होते हैं, है ना। ग्राम पॉजिटिव तो हमारे डीप वॉयलेट, तो उल्टा लिखा हुआ है बिल्कुल, तो इनकरेक्ट तो यही हो गया। ओके, तो आंसर तो मेरे बच्चों का ऑप्शन बी निकल के आ गया। अभी और ऑप्शन भी देखो भाई, क्या पता कुछ और हो आगे।
The sequence of addition of staining reagent बता रखा है भाई। सबसे पहले प्राइमरी स्टेन क्रिस्टल वर्ड बिल्कुल सही है। Iodine as a mordant to fix the primary stain use किया जाता है। अल्कोहल जो है डीकलराइजर होता है, है ना। फिर आपका saffron as a counter stain apply किया जाता है, बिल्कुल सही सीक्वेंस लिखा हुआ है, इसी सीक्वेंस में अप्लाई किए जाते हैं। फिर कह रहे हैं in gram negative bacteria purple colour developed during staining is lost during alcohol treatment. कह रहे हैं जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया उनका पर्पल कलर जो उन्होंने रिटेन किया था भाई प्राइमरी स्टेन जो क्रिस्टल वॉलेट आपने अप्लाई करा है ना, तो स्टेन तो दोनों हो गए थे, ग्राम नेगेटिव भी ग्राम पॉजिटिव भी, लेकिन जो ग्राम नेगेटिव का पर्पल कलर था वो वॉश हो जाता है अल्कोहल की ट्रीटमेंट के बाद में। Cell later take up the safranin stain red, है ना। ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया की सेल जो है काउंटर स्टेन जो सैफरन को लेके और उसको रिटेन करके आ रेड कलर की दिखाई देती है ना, बिल्कुल सही लिखी हुई है बात भी। तो बच्चों आपने इनकरेक्ट बताना था, मेरे हिसाब से आपका ऑप्शन बी इनकरेक्ट है, बाकी तीनों बातें सही लिखी हुई है, ठीक है। क्वेश्चन बड़ा था लेकिन क्वेश्चन क्या था, कुछ था क्या इसमें, कुछ भी नहीं था। तो which of the following is not associated with hyperkalaemia, इनमें से कौन सी ड्रग है जो हाइपरकैलेमिया नहीं कराएगी, मतलब कि पोटाशियम का लेवल कम नहीं कराती। भाई देखो आपको हाइड्रोक्लोरोथाइजाइड्स जो थाइजाइड डाययूरेटिक्स हैं, फ्यूरोसेमाइड जो लूप डाययूरेटिक्स हैं, ट्रायमटेरीन पोटाशियम स्पेयरिंग डाययूरेटिक है, एम्फोटेरिसिन बी जो आपकी एंटी फंगल ड्रग्स में पढ़ते हो, एम्फोटेरिसिन बी है ना। तो नोट हाइपोकैलेमिया नहीं कराता भाई। देखो ट्रायमटेरीन, ट्रायमटेरीन क्या पोटाशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक है, तो पोटाशियम को स्पेयर करता है, तो बच्चों ये हाइपरकैलेमिया कराता है। क्या कराता है, हाइपरकैलेमिया। तो हाइपो कैसे कराएगा जब ये हाइपर करा रहा है तो, तो इसमें क्या था नोट, नोट में तो आपका आंसर बी निकल के आ गया, सी सॉरी है ना। और बाकी देखो थायजाइड्स हैं, ये क्या कराएंगे, हाइपोकैलेमिया कराते हैं। फ्यूरोसेमाइड्स भी हाइपोकैलेमिया कराता है, एम्फोटेरिसिन बी हाइपोकैलेमिया कराएगी। ये तीनों ड्रग हाइपो कराएंगी। और एक जो आपका ट्रायमटेरीन है ना, पोटाशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक जो आपका स्पाइरोनोलैक्टोन होता है, ट्रायमटेरीन होता है, है ना, अमाइलोराइड होता है, ये सारे क्या है हमारा हाइपरकैलेमिया कराते हैं, याद रखना, ठीक है ना। अभी आंसर ऑप्शन सी। नेक्स्ट है गाबा रिसेप्टर्स आर, बच्चे देखो क्या याद रखो, गाबा है ना, गामा अमीनो ब्यूटायरिक एसिड, गाबा और ग्लाइसिन, ग्लाइसिन ये क्या होते हैं, इनिबिटरी, इनिबिटरी जो है ये आम, इनके न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं, इनिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर्स। तो गाबा रिसेप्टर्स क्या हो जाएंगे हमारे, ये इनिबिटरी होते हैं, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है which one of the following is not use in preparation of baby powder. भाई बेबी पाउडर की प्रेपरेशंस में क्या यूज नहीं करते, स्टेरिक एसिड, बोरिक एसिड, क्या बोलते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट, तो क्या यूज नहीं होता बच्चों, boric acid is not use in the preparation of boric baby powder. Okay next देखो Container use for aerosol should withstand a pressure of, तो एरोसोल्स के जो कंटेनर यूज होते हैं ना वो कितना जो है प्रेशर को विदस्टैंड कर सकते हैं, कितना प्रेशर बियर कर सकते हैं ना। तो देख लो ऑप्शन, तो बच्चों ये हो जाएगा 140 से 180 पी एस आई जी है ना, at 130 degree Fahrenheit, option B. जैसा phase in which two identical copies of DNA are formed है ना, तो ये जो आपके सेल डिवीजन जब होता है ना तो डिफरेंट डिफरेंट फेज होती है। आ, पहले जी वन होता है, उसके बाद एस सिंथेटिक फेज होता है, उसके बाद जी टू और उसके बाद एम माइटोटिक फेज है ना, जिसमें आ, सेल का जो मेनली जो माइटोसिस जो मेनली होता है, है ना, ठीक है। तो डीएनए की सिंथेसिस जो एस फेज बच्चों, जो एस फेज होता है ना, इसको सिंथेटिक फेज बोलते हैं ना, इसमें मेनली आपका डीएनए का रेप्लिकेशन होता है, है ना। Two identical copies of DNA बनता है हमारा एस फेज में। S phase is also known as synthetic phase, okay. तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है in relation to sterilization what is the meaning of D three hundred F two minute है ना। तो इसका मीनिंग बताना आपने, ये जो टर्म है इसका मीनिंग क्या है। क्या death of all micro organisms in two minute, death of three hundred micro organisms two minute, death of all micro organisms in two minute at three hundred degree Fahrenheit, या death of ninety percent micro organism in two minute at three hundred degree Fahrenheit. तो इसका मतलब क्या होता है भाई, ऑप्शन डी, डेथ होता है किसका, नाइन्टी परसेंट माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का डेथ हो गया इन टू मिनट में, और कितना, थ्री हंड्रेड डिग्री फ़ारेनहाइट टेम्परेचर पर। तो ये मतलब होता है हमारा D three hundred F two minute, okay. Death of ninety percent micro organism in two minute at three hundred degree Fahrenheit. Next देखो, what is the correct sequence in cell cycle. तो सेल साइकिल जो है उसमें करेक्ट सीक्वेंस क्या है, है ना। तो भाई देखो मैंने अभी बताया आपको, पहले जी वन होता है, उसके बाद एस फेज होगा, है ना। तो ये काट दो, जी टू वाला जी वन के बाद एस होता है, उसके बाद आपका जी टू आता है, फिर आपका एम फेज होता है। G one S G two M option B में दे रखा बच्चों, ओके। नेक्स्ट देखो, sarcoma is a cancer of, तो ये हमने पहले भी डिस्कस किया था भाई, जो कनेक्टिव टिश्यू का जो कैंसर होता है उसके लिए टर्म यूज होता है sarcoma. Sarcoma is the cancer of connective tissue. जो कार्सिनोमा होता है वो एपिथेलियल सेल्स का कैंसर होता है, ओके। नेक्स्ट है optimum temperature for rapid growth of mesophiles, है ना। तो बैक्टीरिया जो है इनको कह रहे हैं ऑप्टिमम टेम्परेचर, कितना ऑप्टिमम टेम्परेचर चाहिए मीजोफाइल्स जो होते हैं उनको ऑप्टिमम ग्रोथ के लिए। फोर्टी से फिफ्टी डिग्री सेल्सियस है, fifty to sixty, twenty five to forty है, फिफ्टीन टू ट्वेंटी। तो बच्चों twenty five to forty degree Celsius temperature requirement होता है इनका। ऑप्टिमम टेम्परेचर जो होता है मीजोफिलिक बैक्टीरिया का वो होता है 25 से 40 डिग्री सेल्सियस और 25 टू 40 डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन सी, है ना। तो बैक्टीरिया को देखो इसके अकॉर्डिंग क्लासीफाई किया गया है, तो मीजोफिलिक होते हैं, थर्मोफिलिक होते हैं, साइक्रोफिलिक। मीजोफिलिक जो अभी दे, देखा हमने optimum temperature requirement 25 to 40 degree Celsius होता है। Bacteria which grow between 10 degree Celsius and 45 degree Celsius के बीच का टेम्परेचर पर ग्रो करते हैं, है ना। तो optimum temperature 20 to 40 degree Celsius है, ये मीजोफिलिक होते हैं, है ना। फिर साइक्रोफिलिक जो कम टेम्परेचर रिक्वायरमेंट होगा, psychrophilic bacteria and organism that grow between minus five to thirty degree Celsius. Optimum temperature कितना इनका ten to twenty degree Celsius होता है। थर्मोफिलिक को ज़्यादा टेम्परेचर चाहिएगा, है ना। ये हीट लविंग होते हैं, इनका ग्रोथ रेंज होता है twenty five to eighty degree Celsius. Optimum कितना है, पचास से साठ डिग्री सेल्सियस, है ना। तो ये ध्यान रखना भाई। नेक्स्ट देखो, what does the Latin term dolor urgente signify in a prescription. Dolor urgente का मतलब आप लोगों ने बताना है बच्चों। To be taken when the pain is severe, to be taken immediately, to be taken, तो देखो टू बी टेकन सब में दे रखा है, है ना। तो डोलोर अर्जेंटली का मतलब हो जाएगा to be taken when the जो पेन इज सीवियर, है ना। ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चों, ए वन हो जाएगा, to be taken when the pain is severe. Next, what can be formed under heat and pressure but can not be soft और रिमोल्डेड वंस हार्ड। एक बार हार्ड करने को उसको सॉफ्ट नहीं कर सकते, तो ये होते हैं सेट हो जाएंगे ना। एक बार सेट हो गए ना तो इनको ना आप आ, मतलब कि दोबारा से रिफॉर्म नहीं कर सकते, है ना। तो देखो ये होते हैं थर्मोसेटिंग। तो प्लास्टिक्स बच्चों आपके थर्मोसेटिंग और थर्मोप्लास्टिक मेनली पढ़ते हो, तो ये थर्मोसेटिंग होते हैं। एक बार ये सेट हो गए ना तो इनको आप दोबारा से ना रिफॉर्म नहीं कर सकते, है ना। इनको दोबारा से भाई सॉफ्ट करके रिमोल्ड नहीं कर सकते अगर एक बार इनको आपने हार्ड कर दिया तो। ये थर्मोसेटिंग होते हैं। और थर्मोप्लास्टिक जो होते हैं ना उनको हम कर सकते हैं, है ना। तो ऑप्शन बी सही है। तो देखिए दो टाइप के प्लास्टिक्स यूज़ करते हैं इंडस्ट्री में, थर्मोसेटिंग जो एक बार ही आपने उसको आ, जो कर दिया है ना, सॉफ्ट कर दिया, रिमोल्डेड कर दिया, मतलब कि एक बार ही जो है इनको हार्ड कर दिया तो इनको दोबारा से सॉफ्ट रिमोल्डेड नहीं कर सकते, सेट हो गया भाई एक बार ये, है ना। थर्मोसेटिंग में can be formed under heater pressures but this can not be soft और रिमोल्डेड वंस हार्डन, ठीक है। एक बार हार्ड करने में इसको दोबारा सॉफ्ट नहीं कर सकते। तो इनके एग्जाम्पल्स भी देख लो, इंपॉर्टेंट है, बनता है question. Phenolic and urea resins thermosetting में आते हैं। फिनोलिक और यूरिया रेजिन्स क्या एक बार सेट कर दोगे तो इनको आप चेंज नहीं कर सकते। यू जो है urea resins, phenolics and urea resins. फिर थर्मोप्लास्टिक जो है ये भी हीट एंड प्रेशर के अंडर बनते हैं, formed by application of heat and pressure but can be soft and remoulded, ठीक है। इनको कर सकते हैं हम सॉफ्ट और रिमोल्ड, अगर एक बार हार्ड कर दें तो इनको सॉफ्ट और रिमोल्ड कर सकते हैं। तो ये इनका बेसिकली एडवांटेज है, दिस इज स्पेसिफिक एडवांटेज है ना। तो देखो scrap and rejected articles can be worked again to get new material, है ना। Some therapeutic materials and their use, thermoplastic के बता रखे हैं, जैसे पॉलीथिलीन है, केबल्स, बकेट, पाइप्स बने होते हैं, पॉलीप्रोपाइलीन है, मिल्क कार्टन्स होते हैं, रोप्स बनी होती है, पॉलीविनाइल पीवीसी, पॉलीविनाइल क्लोराइड के ग्लोव्स हैं, वाटर प्रूफ गारमेंट्स हैं, ये बनते हैं। टेफ्लॉन, टेफ्लॉन से गास्केट कोटिंग्स जो होती है ना, ठीक है। नेक्स्ट है पोसोलॉजी स्टडी ऑफ, तो पोसोलॉजी किसकी स्टडी को बोलते हो? Poisonous drug, toxic effect of drug या डोज ऑफ ड्रग या नन। तो डोज की स्टडी, ड्रग की कितनी डोज देनी है भैया आपने, तो डोज की स्टडी इज पोसोलॉजी। नेक्स्ट है Bloom strength is use to check the quality of, तो ब्लूम स्ट्रेंथ बच्चों आपका जिलेटिन के लिए होता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? जिलेटिन की क्वालिटी को चेक करने के लिए ब्लूम स्ट्रेंथ यूज किया जाता है। और ब्लूम स्ट्रेंथ जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मॉलिकुलर वेट ऑफ जिलेटिन के। ओके, नेक्स्ट है इंडियन फार्माकोपिया यूज, तो इंडियन फार्माकोपिया में कौन सा सिस्टम यूज होता है? मीट्रिक सिस्टम, अवोडोपोइस, अपोथिकैरिस या ओल्ड। तो Indian pharmacopoeia use metric system है ना। तो ये जो अवोडोपोइस और अपोथिकैरी सिस्टम है आपके इंपीरियल सिस्टम के पार्ट होते हैं, जो ओल्ड सिस्टम है मेडिसिन का इंपीरियल सिस्टम है ना। नेक्स्ट है the age of child is ten years, adult dose of a particular drug is five hundred M G, what will be appropriate child dose of the same child for the same drug for the child है ना। तो आपने जो है दस साल का बच्चा है तो अडल्ट डोज दे रखी है पाँच सौ एम जी, तो भाई दस साल का है तो आप यंग्स रूल से बता रखे हैं, इसमें दोनों रूल से बता रखा है, तो आपने निकालना है। तो भाई देखो कैटजल रूल से तो निकालेंगे नहीं, यंग से या डिलिंग से। तो यंग्स फॉर्मूला आपको पता है, age in years divide by age plus twelve है ना, इंटू अडल्ट डोज दे रखा है। और अगर डिलिंग्स लगाओगे तो age in years divide by twenty into adult dose होगा, ये डिलिंग्स के अकॉर्डिंग निकलेगा है ना। तो ट्वेंटी है तो ये टू हो गया, ये टू फिफ्टी, तो डिलिंग्स के अकॉर्डिंग आपका टू फिफ्टी जो है एम जी डोज निकल के आएगा। तो इसमें कह रहे हैं यंग्स के अकॉर्डिंग तो ये टू फिफ्टी होगा नहीं, काट दो है ना। तो आपका जो है डीलिंग से तो टू ट्वेंटी सेवन निकल नहीं ना, क्योंकि डीलिंग से टू फिफ्टी निकला है। तो बच्चों आंसर तो ऑप्शन ए हो जाएगा, बिल्कुल सिंपल है ना। बाकी निकाल के देख लो यंग्स फॉर्मूला से ये approximate two twenty seven M G आएगा। नेक्स्ट है which of the following is vesicular drug delivery system. कह रहे इम्प्लांट्स है, लिपोसोम्स है, iontophoresis, collodions. Vesicular drug delivery system की बात हो रही है तो उसमें आपके लिपोसोम्स आते हैं। क्या आते हैं? Liposomes, vesicular drug delivery system. कह रहे number of use vesicular drug delivery system जैसे कि liposomes, niosomes, transferosomes, pharmacosomes were developed. Next water in oil emulsifying agents है एच एल बी वैल्यू। तो water in oil emulsifying agents की एच एल बी वैल्यू पूछी है आप लोगों से। वन टू थ्री दे रखी है, three to six, seven to nine, thirteen to sixteen. Seven to nine बच्चों वेटिंग एजेंट्स की होती है, है ना। तो इनकी एक से तीन एंटी फॉर्मिंग एजेंट्स की होती है। तो water in oil emulsifying agents की ऑप्शन बी थ्री टू सिक्स हो जाएगी। ओके, तो एक बार एच एल बी वैल्यू देख लो। एंटी फॉर्मिंग एजेंट्स की one two three, forming agents की eight, water in oil emulsifying agents की थ्री टू सिक्स हो जाएगी। और जो है ऑयल इन वाटर वालों की eight to sixteen, wetting agents की सेवन टू नाइन, डिटर्जेंट्स के थर्टीन टू फिफ्टीन होता है, सोलुबलाइजिंग एजेंट्स के लिए सिक्सटीन टू एटीन।
नेक्स्ट है contamination of milled part is very low और नेग्लिजिबल इन। तो कंटामिनेशन जो है मिल पार्ट का बहुत ही कम होता है क्योंकि इस मिल में आ, कोई मूविंग पार्ट नहीं होता, नो वियर एंड टीयर, ठीक है। तो कंटामिनेशन जो है मिल पार्ट का बहुत ही कम होता है या नेग्लिजिबल होता है। तो ये देखो disintegrator, ball mill, hammer mill या फ्लूइड एनर्जी मिल, तो ये हमारी फ्लूइड एनर्जी मिल होती है, ऑप्शन डी, ओके, है ना। तो ये जो है फ्लूइड एनर्जी मिल, इसको यूज़ करते हैं ग्राइंड करने के लिए हीट सेंसिटिव सब्सटेंसेस के लिए, जैसे कि आपका सल्फोनामाइड हो गया, विटामिन हो गया, एंटीबायोटिक हो गया। मतलब sachet are the dash form, तो सैशे किस में आते हैं भाई? सॉलिड डोज फॉर्म में आते हैं, novel drug delivery system, liquid dose form या semi solid dose form. Sachet बच्चों आते हैं हमारे option A solid unit doses form में, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है schedule drug and cosmetic act that deals with requirement and guidelines of clinical trials, import and manufacture of new drug. तो मैंने आपको बताया कि क्लिनिकल ट्रायल्स को देखते समझ आना बच्चों शेड्यूल वाई की बात हो रही है, तो क्लिनिकल ट्रायल्स के लिए ऑप्शन डी हो जाएगा शेड्यूल वाई, ओके। नेक्स्ट है international pharmacopoeia is published by, तो इंटरनेशनल फार्माकोपिया को कौन पब्लिश करता है? I C R C, W H O, तो डब्ल्यू एच ओ हो जाएगा नहीं, W H O World Health Organization, option B. जैसे under the drug and cosmetic act rules are divided into how many parts, है ना। तो ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के अंडर जो इसके रूल्स आते हैं ना, उनको कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है? सिक्सटीन, ट्वेल्व, एटीन या ट्वेंटी फोर। तो ये एटीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी, है ना। आ, तो कह रहे drug and cosmetic rule have been divided into eighteen parts, each belong with a particular subject. Next है power of drug inspector appointed under the drug and cosmetic nineteen forty are mentioned under which of the following section. तो ड्रग इंस्पेक्टर की पावर्स के लिए बच्चों सेक्शन ट्वेंटी टू होता है, ड्रग इंस्पेक्टर के अपॉइंटमेंट के लिए सेक्शन ट्वेंटी वन होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा सेक्शन ट्वेंटी टू। नेक्स्ट है function of central drug laboratory का फंक्शन बता दो क्या है। Function of central drug laboratory क्या है? To analyse sample of drug cosmetics, to issue loan licence, to issue repacking licence, to issue manufacturing licence. तो आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा to analyse sample of drug और कॉस्मेटिक्स। नेक्स्ट है Seliwanoff's test for fructose give, है ना। तो फ्रक्टोज जो है कीटो हेक्सोज होता है, है ना। तो इसके लिए आपका जो है सेलिवनॉफ्स टेस्ट देखने को मिलता है। इसमें सेलिवनॉफ्स टेस्ट में जो है रिसोर्सिनॉल यूज़ किया जाता है इन एच सी एल, है ना। तो देखिए फ्रक्टोज जो है इसके साथ में चेरी रेड कलर देता है, कौन सा कलर देगा? Option B cherry red colour. Next है which the following is not disaccharide नहीं है भाई। सुक्रोज तो एक डाइसैकेराइड है, इसमें ग्लूकोज के साथ में फ्रक्टोज होता है, डाइसैकेराइड है, है ना। सुक्रोज, फ्रक्टोज तो मोनोसैकेराइड है, तो आपसे ये पूछे नॉट डाइसैकेराइड, तो फ्रक्टोज नहीं होता डाइसैकेराइड, मोनोसैकेराइड में आता है। बाकी जो आपका लैक्टोज जो है ये डाइसैकेराइड है, इसमें ग्लूकोज के साथ में गैलेक्टोज होता है, नाम से पता लग रहा है लैक्टोज है इसमें। और मैनोज में जो है आपके, जो आपका देखो एक तो होता है सुक्रोज में ग्लूकोज है तो फ्रक्टोज हो गया, लैक्टोज में ग्लूकोज और गैलेक्टोज हो गया, एक माल्टोज में दोनों ग्लूकोज होते हैं, याद रखना, ठीक है।
नेक्स्ट है the following deficiency is caused by niacin. By niacin vitamin B three, B three की डेफिशिएंसी से पेलेग्रा डिजीज होती है, ऑप्शन ए हो जाएगा। नाइट ब्लाइंडनेस विटामिन ए की डेफिशिएंसी से होता है, स्कर्वी विटामिन सी की डेफिशिएंसी से, पेलेग्रा जो है आपका आ, जो आ, हाँ ऑप्शन जो है देखो बच्चों इसमें मैंने गलत कर टिक कर दिया, नायासिन की डेफिशिएंसी से पेलेग्रा डिजीज होगा बच्चों, ऑप्शन फोर है ना। बाकी रिकेट्स तो आपका विटामिन डी की डेफिशिएंसी से चिल्ड्रंस में रिकेट्स होता है, अडल्ट्स में ऑस्टियोमलेशिया होता है, है ना बच्चों। तो niacin vitamin B three niacin की डेफिशिएंसी से हमारे पेलेग्रा डिजीज होगा। Next which of the following insoluble in water, तो भाई वाटर में इनसोल्यूबल मैंने आपको बता रखा है, डब्ल्यू बी सी से आप याद रखते हो, है ना, बी और सी वाटर में इनसोल्यूबल होते हैं। आ, कौन सा इनसोल्यूबल है वाटर में, है ना, तो आपका जो है आ, हाँ बच्चों बी और सी वाटर सोल्यूबल होते हैं, सॉरी है ना, डब्ल्यू बी सी, तो बी और सी वाटर सोल्यूबल होते हैं। अडैक, ए डी ई के, अडैक जो होता है मेरे बच्चों वो वाटर जो फैट में सोल्यूबल होते हैं, तो वाटर में इनसोल्यूबल ए डी ई के में से ऑप्शन सी डी दे रखा है, बाकी बी और सी तो वाटर में सोल्यूबल है, डब्ल्यू बी सी आपको वाटर सोल्यूबल बता रखा है ना। चलो भाई नेक्स्ट देखो, बेसिक अमीनो एसिड बताना आपने कौन सा है, लाइसिन, प्रोलाइन, ल्यूसिन, टायरोसिन, है ना। तो एच ए एल जो है, जो आपका हिस्टिडीन है, आर्जिनिन है, लाइसिन है ना, तो लाइसिन जो है आपका बेसिक में आता है, ऑप्शन ए। Next stratified cork is present in Rauwolfia root, ipecac, aconite और अश्वगंधा। तो रोवोल्फिया जो है, रोवोल्फिया सर्पेंटाइन आपको सामने सी फैमिली होती है। रोवोल्फिया में रोवोल्फिया का जो रिजर्पिन होता है ये एंटी हाइपरटेंसिव होता है, और रोवोल्फिया में stratified root stratified cork present है। जैसे डैश इज यूज गैलेक्टोगोग्यूम, तो स्टावरी, डायस्कोरिया, लिंसिड या गार्लिक। तो स्टावरी जो होती है ना बच्चों वो गैलेक्टोगोग्यू होती है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, है ना। तो स्टावरी का सोर्स दे रखा है dried root and leaves of asparagus racemosus, शतावरी की फैमिली लिलिएसी है, है ना। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, the following crude drug are used as antiseptic except ना, तो सारे सारे क्रूड ड्रग एंटीसेप्टिक एक को छोड़ के, गूगल, बेंजोइन, नीम, कुरकुमा, तो एंटीसेप्टिक कौन सा नहीं है, गूगल को छोड़ के बाकी तीनों एंटीसेप्टिक हैं। नेक्स्ट है गैम्बियर फ्लोरेसेंस इज सीन इन, तो गैम्बियर फ्लोरेसेंस टेस्ट बच्चों आपके ब्लैक एंड पेल कैटेचू को डिफ्रेंशिएट करने के लिए होता है, तो इसमें ग्रीन कलर की फ्लोरेसेंस आती है। तो कौन से टाइप के कैटेचू जो है ग्रीन कलर की फ्लोरेसेंस देते हैं, मतलब कौन से के लिए ये टेस्ट पॉजिटिव होगा, है ना। तो ब्लैक कैटेचू, पेल कैटेचू, नटमग या असफोर्टेड। तो हमारा पेल कैटेचू जो होता है ना, अनकेरिया गैम्बियर रूबियसी फैमिली जिसकी होती है, तो पेल कैटेचू जो है ये गैम्बियर फ्लोरेसेंस जो इनका टेस्ट है उसमें ग्रीन कलर की फ्लोरेसेंस देते हैं, है ना। तो ये पॉजिटिव किसके लिए होता है, प्ले पेल कैटेचू के लिए ना, ग्रीन कलर की फ्लोरेसेंस आती है in light petroleum layer. Next है Charaka physician belong to which system of medicine, तो चरका जो है कौन से सिस्टम ऑफ मेडिसिन से बिलोंग करते हैं, Unani, Siddha, homeopathy, Ayurveda. Answer is option D Ayurveda.
नेक्स्ट है among the following which one is not the derivative opium का डेरिवेटिव नहीं है। भाई देखो हीरोइन है, मॉर्फिन है, कोडिन है, एक्गोनिन है, है ना, not the derivative of opium, तो एक्गोनिन नहीं होता और जो है हमारा ओपियम का डेरिवेटिव। मतलब which one of the following constituent of cinchona is use to treat at auricular fibrillation, जो है हमारा, है ना, उसको ट्रीट करने के लिए सिंकोना का कौन सा कॉन्स्टिट्यूएंट यूज होता है, है ना। मतलब मेनली अरिथमिया में सिंकोना का आपका जो क्विनिडीन यूज होता है, पढ़ते हो क्विनिन तो मलेरिया में यूज होता है, क्विनिडीन अरिथमिया में, है ना, तो क्विनिन सिंकोनिन नहीं होगा, क्विनिडीन होगा बच्चों, ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट है ग्लाइकोसाइड्स और कंडेंसेशन प्रोडक्ट होते हैं। ग्लाइकोसाइड्स जो होते हैं ना, इसमें जो होता है sugar plus non sugar part होता है, glycone plus aglycone part होता है। तो शुगर प्लस ए ग्लाइकोन आपको बच्चों ऑप्शन ए में दे रखा है, मतलब glycone plus aglycone option A है ना। शुगर पार्ट को ग्लाइकोन कहते हो, नॉन शुगर पार्ट को ए ग्लाइकोन या जैनिन भी कहते हो। जैसे टोबैको कंटेंट, बच्चों टोबैको में कौन से टाइप के एल्कलॉइड्स होते हैं? क्विनोलिन तो आपका क्यू सी सी सिनकोना और कैम्प्टोथीका में होता है। आइसोक्विनोलिन जो है आपका आईपिकैक, ओपियम, बर्बेरिस, हाइड्रेस्टिस, है ना, इनमें होते हैं। स्टीरोइडल एल्कलॉइड्स वी ए के विराटर, अश्वगंधा एंड कुर्ची में होते हैं। तो टोबैको में ऑप्शन ए हो जाएगा, पायरिडीन पिपरिडीन एल्कलॉइड्स होते हैं, ऑप्शन जो है बच्चों ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। टोबैको जो है इसका सोर्स है निकोशियाना टोबैकम, सोलानेसी फैमिली है। टोबैको में पायरिडीन पिपरिडीन टाइप के एल्कलॉइड्स होते हैं। निकोटिन इसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट निकोटिन होता है और इसमें नॉर निकोटिन एनाबेसिन भी टोबैको में प्रेजेंट है। जैसे biological origin of deadly nightshade leaf है ना, तो डेडली नाइट शेड लीफ जो है बेलाडोना, इसका जो है बेलाडोना का सिनोनिम होता है डेडली नाइट शेड लीफ। तो बायोलॉजिकल ओरिजिन पूछा है, सिंपल आपको जो है सोर्स क्या है, बायोलॉजिकल सोर्स धतूरा इनॉक्सिया, हायोसाइमस निगर, एट्रोपा बेलाडोना या धतूरा मिटल, है ना। तो एट्रोपा बेलाडोना हो जाएगा। बेलाडोना का सोर्स जो है फैमिली आपको पता ही है भाई, सारे के सारे ट्रोपिन एल्कलॉइड्स की फैमिली सोलेनेसी होती है बच्चों, एक्सेप्ट कोका जिसकी क्या होती है, इरिथ्रोजाइलेसी होती है। जैसे फार्माकोकाइनेटिक स्टडी हो तो बच्चों आपका pharmacology में दो टर्म आते हैं, एक तो फार्माकोकाइनेटिक आता है, एक फार्माकोडायनेमिक आता है। डायनेमिक के डी को रिलेट करते हैं what drug does to the study, what drug does to the body, और काइनेटिक में आपका what body does to the drug. Kinetic में आपका एडीएमई की स्टडी आती है, एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म एंड एक्सक्रीशन आता है। डायनेमिक में आपका जो ड्रग का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, ड्रग का बायोलॉजिकल एक्शन, ये सब आ जाएगा, है ना। तो काइनेटिक पूछा है तो काइनेटिक हो जाएगा what body does to the drug, what body does to the drug, option B हो जाएगा बच्चों। ओके, नेक्स्ट है dash study of how body interact with administered substance for the entire duration of exposure. तो हमारी बॉडी कैसे इंटरैक्ट करती है, what body does to the drug, वही है फार्माकोकाइनेटिक हो जाएगा, है ना, एडीएमई की स्टडी आ जाएगी इसमें। और what drug does to the body, तो इसमें आपका जो ड्रग का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, ड्रग का फार्माकोलॉजिकल एक्शन आता है फार्माकोडायनेमिक में। बायो ट्रांसफॉर्मेशन बच्चों आपको पता है मेटाबॉलिज्म बोलते हो, ड्रग का मेटाबॉलिज्म जो होता है phase one phase two reactions पढ़ते हो, ये आपका बायो ट्रांसफॉर्मेशन बोलते हो ड्रग का मेटाबॉलिज्म, जिसमें क्या होता है नॉन पोलर ड्रग जो होती है पोलर में कन्वर्ट होती है, है ना। लिपोफिलिक ड्रग जो होती है हाइड्रोफिलिक ड्रग में कन्वर्ट होती है, क्योंकि ड्रग जो होती है आ, हमारा जो आ, देखो ड्रग को अब ड्रग का जो काम हो गया बॉडी के अंदर, अब देखो ड्रग को बॉडी के बाहर जाना होगा तो अभी ड्रग जो है हमारा लिपिड सोल्यूबल है, क्योंकि भाई ड्रग ने बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन को क्रॉस करा है तो ड्रग लिपिड सोल्यूबल है। अब इसको बॉडी से बाहर जाने के लिए वाटर सोल्यूबल में कन्वर्ट होना होगा, इसीलिए हमारा मेटाबॉलिज्म पढ़ते हो जो लीवर में होता है मेनली, है ना, तो उसमें non polar drug polar drug में कन्वर्ट होगी ताकि वो यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट आउट हो सके, है ना, ठीक है। तो ये आ, जो है हमारा इसका आंसर जो है वैसे ऑप्शन डी हो गया। नेक्स्ट है epinephrine is added in local anaesthetic. बच्चों एपिनेफ्रिन को ऐड करते हैं लोकल एनेस्थेटिक में क्यों? देखो लोकल एनेस्थेटिक जो होते हैं उसमें एपिनेफ्रिन को ऐड करते हैं क्यों? ये इंक्रीज कराता है duration of action, prolong the duration of action of local anaesthetic, है ना। तो देखो इसमें ऑप्शन बी में दे रखा है प्रोलोंग कराता है duration of action of local anaesthetic. Okay, next क्या है, प्रिकर्सर थायरोक्सिन का, एपिनेफ्रिन का, नोरएपिनेफ्रिन का, है ना भैया। आप पढ़ते हो आपके एपिनेफ्रिन नोरएपिनेफ्रिन जो बनते हैं, सबसे पहले क्या होता है, है ना, फिनाइल एलेनिन होता है, उससे आपका टायरोसिन बनता है, टायरोसिन से डोपा, डोपा से डोपामिन, डोपामिन से आपका नो नोरएपिनेफ्रिन, फिर एपिनेफ्रिन बनता है, है ना। तो आपका जो है लेकिन जो आपका थायरोक्सिन है ये टायरोसिन अमीनो एसिड से बनेगा, तो तीनों का प्रिकर्सर हमारा ऑप्शन डी हो गया टायरोसिन अमीनो एसिड। जैसे following is potent inhibitor of C Y P four fifty enzyme. Enzyme inhibitor की बात हो रही है बच्चों, phenytoin is enzyme inducer, carbamazepine भी इंड्यूसर में आ जाएगा, फिनोबार्बिटोन भी इंड्यूसर में आ जाएगा। इनहिबिटर सिमेटिडीन, कीटोकोनाजोल हो गया, एरिथ्रोमाइसिन हो गया, सारे इनहिबिटर्स में आते हैं। ओके, ऑप्शन डी सिमेटिडीन जो कि एस टू रिसेप्टर ब्लॉकर होता है, एस टू ब्लॉकर में आती है सिमेटिडीन। एंजाइम इनहिबिटर तो जाने को मास्टिया भी कोज करा देती है, एंटी एंड्रोजेनिक इफेक्ट देखने को मिलता है सिमेटिडीन का। Next which drug help reduce gastric acid secretions को कम कराएगी, गैस्ट्रिक एसिड के सिक्रेशन को कम कराएगी। भाई देखो आपके जो ड्रग फॉर पेप्टिक अल्सर्स पढ़ते हो तो एक तो होती है जो गैस्ट्रिक एसिड के सिक्रेशंस को कम कराते हुए, है ना, और एक ऐसी ड्रग होती है जो एसिड जो बन गया ना उसको न्यूट्रलाइज कराएगी, जो एंटासिड्स होते हैं, है ना। तो गैस्ट्रिक एसिड के सिक्रेशन को कम कौन कराएगी, क्लैरिथ्रोमाइसिन, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, सिमेटिडीन या सुक्रालफेट। तो आपके सिमेटिडीन एच टू ब्लॉकर में आती है ना, तो ये सिक्रेशन को कम कराएगी, एसिड के सिक्रेशन को, ऑप्शन थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट है selective beta two bronchodilator use treatment of status asthmaticus में, beta two agonist bronchodilator, acetylcholine, terbutaline. तो देखो बच्चों इसमें बीटा टू का जो एगोनिस्ट है ब्रोंकोडायलेटर है, तो टर्बुटालिन हो जाएगा जो स्टेटस अस्थमेटिकस में यूज होता है। जैसे which of the following antitussive drug, है ना, तो देखो आप जब ड्रग फॉर कफ पढ़ते हो तो एक्सपेक्टोरेंट्स होते हैं, है ना, जो प्रोडक्टिव कफ में यूज होते हैं, एक एंटीटसिव जो ड्राई कफ में यूज करते हो। एंटीटसिव कफ सेंटर सप्रेसेंट भी कहते हो, कफ सेंटर को सप्रेस करा देते हैं ये, है ना। तो इसमें आपके ओपियोइड्स में कोडिन, फोलकोडिन आता है, नॉन ओपियोइड्स में आपका नोस्कैपिन, आपका जो डेक्स्ट्रोमिथोर्फन, क्लोफिडियानोल आता है, है ना। तो आपको एंटीटसिव कौन सा दे रखा है, कोडीन दे रखा है ऑप्शन ए में, है ना। बाकी ब्रोंकोडाइलेटर है, बीटा टू एगोनिस्ट है, ब्रोमहेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइलसिस्टीन, कार्बोसिस्टीन, ये सारी क्या होती है, ये म्यूकोलिटिक्स होते हैं। म्यूकोलिटिक्स जो ब्रो जो एक्सपेक्टोरेंट्स में आता है ना, म्यूकोलिटिक्स जो म्यूकस को ब्रेक डाउन करा देंगे, म्यूकोलिटिक्स है ना, तो उसमें आते हैं ब्रोमहेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइलसिस्टीन, कार्बोसिस्टीन। तो एंटीटसिव्स में बच्चों ऑप्शन ए आ जाएगा कोडीन। नेक्स्ट है insulin dependent diabetes is which type of diabetes. Insulin dependent diabetes जो होते हैं ना, इंसुलिन डिपेंडेंट है ना, वो कौन सा है, टाइप वन, टाइप टू। तो टाइप वन को बोलते हो इंसु टाइप वन जो है इसको बोलते हो इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलिटस, और टाइप टू को बोलते हो non insulin dependent diabetes mellitus बोलते हो, याद रखना। तो टाइप वन जो है वही इंसुलिन डिपेंडेंट होता है, ऑप्शन ए हो जाएगा, है ना। जैसे which is ultra short acting insulin की प्रेपरेशन से, इंसुलिन की प्रेपरेशन पढ़ते हुए ultra short acting rapid acting preparation की बात हो रही है, तो लिस्प्रो एस्पार्ट ग्लूलिसाइन जो होती है ये अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग होती है। तो लिस्प्रो दे रखा है आपको, एस्पार्ट ग्लूलिसाइन भी होती है, ऑप्शन ए हो जाएगा। न्यूट्रल एनपीएच इंटरमीडिएट में आते हैं, न्यूट्रल प्रोटामिन इंसुलिन जो है ये एनपीएच होता है, न्यूट्रल प्रोटामिन हैजडोर्न होता है, ये इंटरमीडिएट में आता है। और डाइटिमर ग्लार्गिन जो है लॉन्ग एक्टिंग होती है, डी ग्लूडैक भी होता है, डी ग्लूडैक, ओके। तो अल्ट्रा शॉर्ट में ऑप्शन ए हो गया ना। तो बच्चों ये फिफ्टी क्वेश्चन हो गए हमारे, है ना। अभी एक क्वेश्चन जिसका आंसर हमेशा की तरह आप लोग देने वाले हो, आप लोगों के लिए क्वेश्चन है convective mixing is also called as diffusive mixing, shear mixing, micro या मैक्रो मिक्सिंग। इसका आंसर आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.